जब सुदामा विप्र द्वारिका से आपस आ रहे थे कृष्ण के साथ भेट हो गया था आपस में मन में सोच रहे थे कि क्वा हम दरिद्रपापियान क्वा कृष्ण स्रीनिकेतन ब्रह्मवंधुरितिस्माहं बाउभ्यंपरिरंभित वो सोच रहे थे कि में एक दरिद्र पापी ब्रह्मवन हूं बास्तव में सुदामा दरिद्र नहीं थे और पापी नहीं थे खुद को मेसुष कर रहे थे, मैं एक दरिद्र ब्राम्हन हूँ, पापी ब्राम्हन हूँ, और मैं ब्रह्मवन्ध हूँ, मैं नाम से ब्राम्हन हूँ, लेकिन काम से नहीं है, ऐसे सोच रहे थे, खुद को छोटा मान रहे थे, और ऐसे मेरे मित्र जो ब्रह्मबंदुर इतिस माहम में ब्रह्मबंदु होते हुए भी मुझे अलिंगन किये दोनों भुजाओं के साथ तो ये है विचार सुदामबी प्रका मित्रता में कभी भी छोटा बड़ा धनी गरीव या मूर्ख पंडीत ऐसा कुछ भेद भाव नहीं होता है तो भगवान इस प्रकार बेवार किये समाज में रहने वाले सभी वेक्ति को एशाही मित्रता में बेवार होना चाहिए शीखना चाहिए भगवान शीख्षा देते हैं कि हम किस प्रकार मित्रता का बेवार करना चाहिए तो किसी प्रकार के भेद भाव नहीं होना चाहिए हरे क्रिश्ण